सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका abhimanu IAS पे। तो हरियाणा सिविल सर्विसेज का अभ्यास कैसा चल रहा है आपका? जी हाँ, जो हमारी सीरीज चली हुई है बेटा, तो आपका अभ्यास और हमारा अभ्यास कैसा चल रहा है, कहने का मतलब हम तो आपको करवा ही रहे हैं। जैसे मैं अगर मैं एप्टीट्यूड की बात करूं, आपके क्वांट की मैथ्स की बात करूं, तो मैं क्या कर रहा हूं, मैं एक प्रॉपर फॉर्मेट में, प्रॉपर एक वे में क्वेश्चंस आपके पास लेके आ रहा हूं। <clears throat> जैसे कि प्रीवियस ईयर में किस तरह के क्वेश्चंस आए और आने वाले समय में किस तरह के प्रश्न बन सकते हैं, उन दोनों का थोड़ा सा तालमेल बिठा के इस लेक्चर को बनाया जाता है। तीन हमारे सेशन हो चुके हैं, परसेंटेज का, रेशियो प्रोपोर्शन का, और हमारे पास हो चुका है आपका स्पीड, टाइम एंड डिस्टेंस का, जहां तक मुझे याद है। अब हमारा फोर्थ सेशन है आज, और ये average का। बट उसके पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको मैं बता दूं। क्यों abhimanu IAS नंबर वन है HCS की तैयारी के लिए, क्यों? आंकड़े खुद इसकी गवाही देते हैं। कैसे? देखिए, अगर मैं बेसिकली बात करूं, अगर 2021 के रिजल्ट की बात करूं, 41 प्लस सिलेक्शन, इकतालीस से ज़्यादा सिलेक्शन थे। क्लियर? अगर 2022 की बात करूं, आप कहेंगे सर इकतालीस से कितना, 27। जी नहीं, 27 बहुत बड़ा नंबर है, because 60 से बासठ बच्चों को ही तो बुलाया गया था। तो यहाँ पे क्या है, 27, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 50 से थोड़ा सा कम, 27 प्लस 40 से 40, 45, 45 के अराउंड है आपके पास जो परसेंटेज बैठी है। क्लियर? तो ध्यान रखिए, कुछ चीज़ें नहीं चेंज होती, जैसे abhimanu IAS का नंबर वन होना, ये चेंज ही नहीं होगा, because यहाँ पे डेडिकेटेड मेंटरशिप है, वन टू वन बच्चे के साथ डिस्कशन होती है, बच्चों को प्रॉपरली गाइड किया जाता है, एक एक छोटी से छोटी चीज़ पे भी काम होता है। इसीलिए HCS prelims fast track batch आया आपके लिए, जो है आपके पास लाइव बैच, सिर्फ और सिर्फ कितना, थर्टी फाइव थाउजेंड में। आपके पास 75 डेज का कोर्स है, और उसकी डिटेल मैं आपको बताना चाहूँगा। आपके पास देखिए फास्ट ट्रैक बैच है, इसमें आपको ये आप ऑफलाइन या ऑनलाइन दोनों अवेल कर सकते हैं। ऑनलाइन आप घर बैठ के, ऑफलाइन आप हमारे सेंटर में आके भी इस क्लासेस को एंजॉय कर सकते हैं और सीख सकते हैं बहुत कुछ, और अपना HCS बनने का सपना पूरा कर सकते हैं 2024 में। आपके साथ CSAT की क्लासेस हैं इसमें, इसमें आपके पीडीएफ और नोट्स हैं, आपकी टेस्ट सीरीज मिलेगी आपको इसमें, और आपको इसमें डेडिकेटेड मेंटरशिप मिलने वाली है। 75 डेज का online and offline batches both are available, depending upon the condition, आप किस हिसाब से लेना चाहते हैं। अगर आप दूर से कहीं से जुड़ना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन ले सकते हैं, अदरवाइज अगर पास हैं यहाँ की क्लासेस लगा सकते हैं तो वेल एंड गुड, आप ऑफलाइन क्लासेस भी इंजॉय कर सकते हैं। Clear? So it's all about this fast track batch, 75 days का कोर्स है, प्लीज़ आज अवेल कीजिए, लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। क्लियर? चलिए चलिए बच्चों, आज का हमारा टॉपिक क्या है, मैंने जैसे बताया था शुरू में, हमारा है average. <coughs> average क्या होता है, देखो मैं आपको बता दूं बेसिकली average क्या होता है। देखो अगर आप लोगों ने छोटे होते average पढ़ा हो तो average क्या होता है, बेसिकली होता है sum of all the observation upon number of observation. समझ आ गई बात? कई तरीके से होता है, कॉन्टिन्यूस डिसकॉन्टिन्यूस हो सकता है आपके पास, ठीक है। जैसे मैं बात करूँ सम ऑफ आपका नंबर्स हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, कोई डेटा हो सकता है, डेटा ऑफ कलेक्शन हो सकता है, बेसिकली ऑब्जर्वेशन। क्लियर? बेसिकली आप ऐसे पढ़ते हैं, बट average को हम एक अलग तरीके से आज डील करने वाले हैं। इस फॉर्मूले को याद रखेंगे, जहां यूज हो सकता है हम इसे करेंगे, बट आज हम थोड़ा सा शॉर्टकट के मूड में कि शॉर्टकट तरीकों से हम average को कैसे कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं आपके HCS 2021 के धमाकेदार क्वेश्चन से शुरुआत। ये HCS 2021 का प्रश्न है आपका और काफी अच्छा क्वेश्चन है। A batsman played n plus two innings and got out in all the occasions. इसका मतलब कोई बैट्समैन है, उसने n plus two innings खेली हैं और हर इनिंग में आउट हुआ, हमें n अभी पता नहीं है। His average score in n plus two inning was 29 run. इसका मतलब जो n plus two innings थी उसमें उसका स्कोर क्या रहा होगा, 29 run, and he score 38 and 15 in the last two innings. और लास्ट की जो टू इनिंग्स है उसमें उस बैट्समैन का स्कोर क्या रहा, 38 और 15। The batsman score less than 38 run in each the first N innings. इसका मतलब क्या है, <coughs> जो उसकी पहली एन इनिंग्स है ना उसमें उसने तकरीबन तकरीबन या डेफिनेट को 38 से कम रन बनाए, 38 नहीं बनाए, 38 से कम है। Clear? In this inning his average score was 30, और वो कह रहा है भाई इन इनिंग्स में इसका average स्कोर कितना रहा होगा, 30। कितना रहा होगा, 30। तो वो क्या कह रहा है, and lowest score was x, और लोवेस्ट स्कोर एक्स था, the smallest possible of x is. बहुत इजी क्वेश्चन है, इसका आंसर बातों बातों में निकल भी चुका है। <coughs> देखो मैं आपको बिल्कुल आसानी से बताऊंगा, प्लीज अभी इस क्वेश्चन को देखिए, पेन कॉपी साइड रखिए और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए बच्चों चैनल को। देखो अगर मैं बात करूं total run scored in n plus two inning, कितना हुआ, n plus two into of कितना भाई, 29, यानी कितना हुआ 29 n plus 58, clear. But उसने क्या बोला, लास्ट की दो इनिंग में स्कोर कितना, 38 एंड 15। सो आप क्या कह सकते हैं, this implies total run scored in n inning. अब एन इनिंग क्यों बोला, क्योंकि मैं क्या करने वाला हूं भैया, ये 29 n 58 minus of last के दो इनिंग को भाई माइनस कर तो कितना आ गया, 38 प्लस 15, तो ये कितना रह गया मेरे पास, 29 n plus 58 minus 53 5, ठीक है। क्वेश्चन में एक और बात बोली गई, ये मेरे पास जो टोटल रन है वो किसका है, वो n plus sorry n innings का है। क्लियर। अब एक बात और, उसने क्या बोला, एक चीज और दी है कि भाई आपके पास 30 रन है, In this inning his average score was 30. According to question, total run scored in an inning वो कितना हो गया, थर्टी एन हो गया, और ये किसके इक्वल है, twenty nine N plus five. Because question में बोला है कि अगर लास्ट की दो इनिंग को हटा दोगे, जो एन इनिंग है उनका स्कोर कितना, थर्टी, तो अगर average थर्टी है तो average क्या होता है, सम अपॉन ऑब्जर्वेशन। क्लियर? तो वहाँ से सम कितना आ गया, average इंटू ऑब्जर्वेशन। क्लियर? तो यहाँ से एन की वैल्यू कितनी आ गई, पाँच। यानी मेरे पास इनिंग्स कितनी है टोटल, आप कहोगे पाँच प्लस दो सात, और पाँच इनिंग, दो इनिंग का स्कोर दिया, पाँच इनिंग से मुझे देखना है। आप देखो सिंपल सी बात, उसने एक बात और बोली, अगर उसका लोवेस्ट स्कोर एक्स है और हर इनिंग में उसने, देखो एक बात बताओ, मेरे पास फर्स्ट इनिंग है, ठीक है, मेरे पास सेकंड इनिंग है, मेरे पास थर्ड इनिंग है, मेरे पास फोर्थ इनिंग है, मेरे पास फिफ्थ इनिंग है। फिफ्थ इनिंग को मैं एक्स मानता हूँ, ठीक है, एक्स और एन एक जैसा ना लगे, इसको मैं एक्स मान लेता हूँ, ठीक है। अब मुझे एक बात था, उसने बोला हर इनिंग में थर्टी एट से कम स्कोर है, अगर एक्स को मिनिमम होना है तो बाकी चार को मैक्सिमम होना पड़ेगा। यानी मैं क्या कहूंगा भाई, पहले में भी सैंतीस है, दूसरे में भी सैंतीस है, तीसरे में भी सैंतीस और चौथे में भी क्या है सैंतीस, सैंतीस दोनों चौहत्तर, चौहत्तर गुना एक सौ अड़तालीस। इसका मतलब इन चार इनिंग का स्कोर कितना हुआ, एक सौ अड़तालीस। टोटल average कितने, थर्टी, थर्टी गुना पांच कितना हुआ, एक सौ पचास। अगर टोटल एक सौ पचास हैं और इन चार इनिंग का एक सौ अड़तालीस हुआ तो डेफिनेटली जो मेरी वैल्यू है एक्स की कितनी होगी, दो होगी। क्लियर? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था, ये average के उन क्वेश्चंस में से है जिसका लेवल बहुत अच्छा था। एक HCS के एग्जाम को लेते हुए, ये किसी भी एग्जाम में आएगा तो डेफिनेटली एक अच्छे लेवल का क्वेश्चन ही माना जाएगा। क्लियर? तो please like share and subscribe. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चल रहा हूं मैं। <coughs> मिस्टर हर्षल स्पेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया, there are eight patient in a hospital, the average weight of seven lightest patient is forty five K G and the average weight of the seven heaviest patient is fifty two. The difference between the highest and the uh, weight of the highest and the lightest patient is, ये HCS आपके दो हज़ार इक्कीस के प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों। चलिए कैसे करेंगे भाई इस क्वेश्चन को, <coughs> how will you do this question. देखो मेरे पास टोटल आठ बच्चे हैं, फिर वो क्या कह रहा है, the average weight of seven lightest, मतलब सात जो अपने पास टोटल आठ बच्चे हैं। देखो मैं कहता हूं ये हो गया लाइटेस्ट, लाइटेस्ट और ये हो गया हैवीएस्ट। उसके बीच क्या सिक्स पेशेंट बचे, इसका मतलब जब मैं इन लाइटेस्ट और छह वालों को देखता हूं तो इनका कितना है 45 केजी, ऐसा कुछ दिया हुआ, ठीक है। और जब मैं हैवीएस्ट, क्योंकि छह तो कॉमन रहेंगे ना, क्योंकि ये वाले छह हैं वो पहले वाले ग्रुप में भी और दूसरे वाले ग्रुप में भी है, तो इनका कितना होगा भाई 52 केजी। अब एक बात बताओ, ये कितना है, गैप कितना है? एक ही बात करूं सात, सात की बात करूं कितना 49 केजी। अब एक बात बताऊं मुझे, अगर मैं बेसिकली बात करूं 49 गैप किसका है, ये 49 केजी किसका गैप है मेरे प्यारे बच्चों? आप अगर ध्यान से देखो छह पेशेंट तो वहां पे भी कॉमन है, यहाँ पे भी, तो कम कट जाएंगे, तो डेफिनेटली जो गैप होगा किसका होगा, हैवीएस्ट और लाइटेस्ट का। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर, इसका कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर? तो ये बिल्कुल वर्बली करने वाला क्वेश्चन था, ज्यादा इसमें कुछ सोचना नहीं था। चलिए <coughs> चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Total 25 student appear for an examination. Rahul and Mohan are among those 25 students. Rahul score 98. The average score of uh, the 24 student other than Mohan is 48. The average score of all the 25 student is 2 more than the average score of 24 student other than Rahul. How much Mohan has scored? तो HCS 2021 का ये आपका प्रीलिम्स का प्रश्न है। कैसे करेंगे भाई इस क्वेश्चन को, कैसे करेंगे? क्योंकि ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जाम के लिए। काफी मतलब उलझा हुआ लग रहा क्वेश्चन कि काफी कुछ करना पड़ेगा। देखो उसने क्या बोला, total 25 student appear for an examination, Rahul and मतलब टोटल 25 है, ठीक है। 25 में से दो हैं भाई मेरे पास, एक राहुल है एक मोहन है, और इनके अलग अलग कंडीशन बताई गई। पहले समझिए क्वेश्चन को, एक राहुल एक मोहन। राहुल स्कोर 98, राहुल ने क्या किया, 98 स्कोर किया। मैं मानता हूं कि भाई 25 बंदों की एवरेज ना एक्स मान लें कि टोटल 25 की एवरेज कितनी थी मेरे पास, मेरे पास मैंने माना कि 25 स्टूडेंट की एवरेज क्या एक्स है। उसने क्या बोला, Rahul score 98, the average of 24 student other than Mohan is 48। इसका मतलब अगर मैं टोटल एक्स में से मोहन के मार्क्स निकाल दूं और ये कितने भाई 24 बच्चे बचे, तो मेरे पास 48 एवरेज आ गई। ये कंडीशन मुझे ये बोलती है। <coughs> अभी मोहन के मार्क्स अपने को पता नहीं, अपने को राहुल के मार्क्स पता है। नेक्स्ट कंडीशन क्या कह रही है, the average score of all the 25 student is 2 more than the average score of 24 other than Rahul. अब ये कंडीशन तो देखो मैं यहां लिख लेता हूं पहले वाली, ठीक है, इसको बाद में निपटेंगे। दूसरी कंडीशन क्या कह रही है मुझे कि अदर देन किसकी, अदर देन राहुल। चलिए देखो नेक्स्ट कंडीशन क्या कह रही है, the average score of 25 student is 2 more than.
The average student of 24 student is, सबसे पहले 24 की average कितने देखो, x, x हमारे पास, ठीक है, तो x upon 25 is equal to x minus of Mohan हो गया भाई, राहुल डिवाइडेड बाय 24 प्लस 2। ये समझो, ये क्या कंडीशन मुझे अच्छे से समझ आई, ये समझने वाली बात है। दो अलग अलग कंडीशन थी, क्या समझ आई? मैं थोड़ा साइड हो जाऊँ ताकि आप लोग दोनों को, दोनों कंडीशन को इजीली आप देख पाए। क्लियर? अब देखो, अब आपने क्या करना है, अब बस इसको सॉल्व कर दीजिए। देखो इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, x माइनस मोहन का कितना स्कोर मिला उसको दिया हुआ है, मोहन दोस्तों Rahul, Mohan are coming to Rahul score 98, Rahul का तो चलो 98 है, चलो पहले इसे सॉल्व कर लेते हैं। तो x upon 25 is equal to x minus of 98 plus 48 divided by 24। यहाँ से वहाँ पुट करेंगे, मोहन का तो निकालना ही है मुझे, मोहन का स्कोर तो अपने को निकालना है। तो भाई ये कितना हो गया, देखो ये मैं मिटा देता हूँ। <coughs> तो कितना आ गया, 24x is equal to पच्चीस एक्स माइनस ऑफ बारह सौ पचास। तो एक्स कितना आ गया, एक्स आ गया भाई 1250। ये एक्स मैंने क्या माना था, एक्स ये टोटल स्कोर होगा भाई, टोटल स्कोर होगा, सॉरी टोटल स्कोर होगा एक्स, ना कि average. शायद मैंने average लिखा था, ये टोटल स्कोर होगा एक्स ना कि average. क्लियर? क्योंकि average इतनी ज़्यादा नहीं थी, वो टोटल स्कोर ही होगा, गलती से लिख दिया होगा। तो यहाँ पुट कर दो जरा, तो 1250 माइनस मोहन के मार्क्स, चौबीस गुना अड़तालीस कितना हुआ, ग्यारह सौ बावन। सो मोहन के स्कोर कितने हुए भाई, 1250 माइनस वन वन फाइव टू कितना हो गया, 98। क्लियर? तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, बहुत धमाकेदार टाइप का क्वेश्चन था ये, बिकॉज कंडीशन दी थी और कुछ पता भी नहीं चल रहा था कि एक्चुअली में होना क्या चाहिए। क्लियर? तो ध्यान रखिए आपके पास ये दिया हुआ कि टोटल मार्क्स में से अगर इसके निकाल दोगे तो भैया ये average और average. क्लियर? चलिए नेक्स्ट पे बढ़ रहा हूँ मैं। चलिए, तो ये टोटल स्कोर है भाई मेरे पास एक्स, ना कि average थी, इसको ध्यान रखिएगा थोड़ा सा। चलिए average average तो फिर मेरे को मल्टीप्लाई करना पड़ता है। चलिए नेक्स्ट पे चल रहा हूँ मैं। चलिए, the parents have M number of childrens, the average age of father mother and M children is 20 years. ठीक है, the father is 48 year old and average age of mother and M children is 16, the number M numerical values. HCS 2022 का क्वेश्चन आपका ये।
चलिए देखो मेरे को क्या दिया, the average of मतलब father plus mother plus M children divided by three is equal to कितना, ट्वेंटी है, तो मतलब father plus mother plus M number of children is equal to कितना हो गया, सिक्सटी ईयर हो गया। क्लियर, पहली condition fulfil. The father is forty eight old and the average of mother and M children, मतलब मदर प्लस मदर ऐसे लिख लो प्लस एम चिल्ड्रन, इनकी average कितनी है भाई, सोलह, तो सोलह गुना दो कितना हुआ, सौ, यानी यहाँ पे कितना आएगा देखो, एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे तीन नहीं आएगा, यहाँ पे क्योंकि तीन नहीं है, बिल्कुल सही, यहाँ पे आएगा आपके पास, यहाँ पे आएगा आपके पास टू प्लस एम जी, यहाँ पे आएगा मेरे पास two plus M number of children, because father mother two और चिल्ड्रन तो भाई हमें पता ही नहीं है। क्लियर, तीसरे वाली कंडीशन क्या दी है, the father is forty eight year old and the average of mother, अगर माता जी की बात करूँ मदर प्लस एम चिल्ड्रन, ये कितना होगा, one plus M is equal to sixteen, यानी mother plus M is equal to sixteen into one plus M, यानी सिक्सटीन प्लस सिक्सटीन एम। तो यहाँ पे कितना दिया देखो, यहाँ पे पिताजी कितना फोर्टी एट, एम प्लस एम, ये इसकी वैल्यू कितनी है, sixteen plus sixteen M is equal to कितना हुआ, twenty into two is forty plus twenty M. ठीक है, होपफुली दिख रहा होगा, चलो मैं यहाँ लिख देता हूँ, is equal to forty plus twenty M. Clear, तो ये कितना होगा देखो, सिक्सटी फोर प्लस सोलह एम इज इक्वल टू चालीस प्लस बीस एम, तो चार एम की वैल्यू कितनी आ गई, चौबीस, एम की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास, छः। तो आपके पास आंसर कितना आ गया, ऑप्शन नंबर बी। क्लियर, तो ये बिल्कुल सिंपल इक्वेशन थी, थोड़ा सा ध्यान रखिए कि यहाँ पे टू प्लस एम नहीं होगा, यहाँ पे सॉरी थ्री नहीं होगा, टू प्लस एम होगा, बिकॉज नंबर ऑफ चिल्ड्रन हमें पता ही नहीं, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हम उसको चेंज करेंगे। क्लियर, चलिए जी <coughs> बहुत अच्छा क्वेश्चन है। The average of runs of a cricket player in ten inning was thirty two, how many runs must he make in the next inning so as to increase his average of runs by four. कैसे करेंगे जिस क्वेश्चन को, देखो उसने बोला, मैं बोलूँ टेन इनिंग है, ठीक है, इसका मतलब अपने पास क्या होगा, total run scored in 10 inning कितना होगा मेरे पास, 10 इनिंग है, हर में 32 बना रहा भाई, 320 हो गया, सिंपल सिंपल। ठीक है, how many run we score in next inning. अब देखो तो total run scored in 11 innings, देखो इसका मतलब नेक्स्ट इनिंग की बात करनी है और average 4 से बड़ी चाहिए, तो कितना होगा, 11 गुना 32 और 4 36 हो गया, तो ये कितना हो गया 396। इसका मतलब <clears throat> 320 run थे, 320 रन थे, कितने हो गए 396, यानी कितना हो गया 76 रन बनाने पड़ेंगे। Option number is the right answer. Clear? तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन भी चल रहा है। चलिए भाई बहुत अच्छा question. Next, the average weight of 8 person increase by 2.5 kg when a new person comes in place of one of them weight 65 kg, what might be the weight of the new person. कैसे करेंगे जी इस क्वेश्चन को? देखो <coughs> वो कह रहे थे average weight of 8 person increase by 2.5 kg। देखो मैं मानता हूँ भाई 8 पर्सन है, ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को, उनका is P Q R A B C कुछ भी रख लो, ठीक है। वो कह रहे हैं एक पर्सन बाहर गया जिसका वेट कितना था, जिसका वेट कितना था 65 केजी। फिर वो क्या कह रहे what might be the weight of new person. इसका मतलब देखो वो क्या हुआ, वो कह रहा है अगर एक पर्सन का वेट कितना बढ़ा 2.5 केजी, तो टोटल नंबर ऑफ पर्सन कितने हैं 8 पर्सन है, तो 8 पर्सन का कितना बढ़ेगा 8 टू पॉइंट फाइव के जी, कितना हुआ 20 के जी बढ़ गया। ये 20 के जी कहाँ से आया होगा सोच के देखो। अगर जो बंदा बाहर गया, सपोज करो ये 65 के जी का बाहर गया, अगर मैं कहूँ 65 के जी का ही पर्सन अंदर आया होता, जो 65 के जी का बाहर गया वो 65 के जी का अंदर आया होता, तो मैं क्या बोलता भाई नो चेंज। बट अब 20 के जी एक्स्ट्रा है, वो कहाँ से आए होंगे, डेफिनेटली जो अंदर पर्सन आया वो 65 और अपने साथ 20 के जी लेके आया होगा, तो ये कितना हो गया 85 के जी। ध्यान रखो जो कॉन्सेप्ट मैंने बताया, बस आपने इसको देख के चलना। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है इसका आंसर। क्लियर? चलिए <coughs> चलो ये भी सेम ऐसे क्वेश्चन है। The average weight of a class of 24 student is 35 KG. The weight of the teacher be included, if the weight of the teacher be included the average rises by 400 gram. The weight of the teacher. ये भी बहुत प्यारा सा प्रश्न है, आराम से करेंगे। देखो उसने क्या बोला भाई 24 स्टूडेंट्स हैं, उनका वेट कितना मेरे पास? थर्टी फाइव के जी है। अब क्या हुआ, उन्होंने एक स्टूडेंट और मिला लिया, मतलब प्लस वन कर लिया, स्टूडेंट बोलो टीचर बोलो, यानी अब टोटल कितने हो गए, ट्वेंटी फाइव परसेंट हो गए। वो कह रहा है कि अब अब भी अगर मेरे पास जो टीचर है उसका average वेट बराबर ही होता पैंतीस, तो कोई दिक्कत नहीं थी। अब टोटल नंबर ऑफ पर्सन कितने हो गए भाई, पच्चीस। एक पर्सन की बात करूं कितना वेट बढ़ा, फोर हंड्रेड ग्राम, तो पच्चीस परसेंट का कितना बढ़ेगा बेटा, फोर हंड्रेड ग्राम इंटू पच्चीस, बताइए मुझे बढ़ेगा, यानी कितना हो गया ये टेन के जी हो गया। ये टेन के जी कहाँ से आया होगा, डेफिनेटली जो टीचर है वो अपने साथ दस किलोग्राम लेके आए होंगे, तो answer is forty five, option number A is the right answer. Clear? तो ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था जो हमने अभी भी किए, जल्दी से नोट कीजिए, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्लियर हो गए सारे क्वेश्चन भाई? प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, बहुत मेहनत से क्वेश्चन करवा रहा हूँ। क्लियर? जल्दी से कर दीजिए। खासकर वो जो मैक्सिमम वाला क्वेश्चन था ना, मिनिमम मैक्सिमम वाला, वो देख लो, दो तरीके से होता है, दूसरा भी बता दूंगा अभी मैं <coughs> वो दूसरा भी केस अभी बता दूंगा मैं कि कैसे करना उसको, बट पहले इसको कर लें एक बार। चलिए, the mean of 50 observation was 36. If it was found that the observation 48 was wrongly taken as 23, the correct new mean is. बहुत मीन मीन मतलब average ही होता है बेसिकली, इसको स्टैटिस्टिक्स का क्वेश्चन मत कंसिडर कीजिएगा। देखो मेरे पास 50 ऑब्जर्वेशन है, उनकी average कितनी है, उनका भाई average है 36, ठीक है। उन्होंने कहा भाई एक एक 23 थी, आपने लिया 23, होनी कितनी चाहिए थी 48। Later that an observation 48 was wrongly taken as 23, इसका मतलब 23 आपने जोड़ दिया, जोड़ना कितना था भाई 48, इसका मतलब कितने का डिफरेंस है, इसका मतलब जो टोटल सम था उसमें 25 कम है, जो टोटल सम था वो कितना 25 कम है। अब एक बात बताओ, मेरे पास 100 पर्सन है, मुझे 100 रुपये उनमें बराबर बराबर बांटने हैं, या पैसे लगा के चलो मेरे पास 50 रुपये मुझे 100 पर्सन में बराबर बराबर बांटने हैं उनके average के अकॉर्डिंगली, है ना। इसका मतलब क्या हुआ, हर आदमी को मैं 50 पैसे दूंगा भाई, क्योंकि 100 में कन्वर्ट करूंगा। इसी तरीके से मुझे 50 ऑब्जर्वेशन को 50 ऑब्जर्वेशन को क्या करना है, 25 नंबर देने, तो एक ऑब्जर्वेशन को कितना दूंगा मैं, पच्चीस बटे पचास, यानी कितना एक बटा दो, यानी जीरो पॉइंट फाइव। इसका मतलब जो मेरी average पहले 36 थी, जो मेरी average पहले 36 थी उसमें जीरो पॉइंट फाइव और जोड़ दो, कितना आंसर आ गया 36.5। <coughs> क्लियर? ध्यान रखिए, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट था ये क्वेश्चन कॉन्सेप्ट, जल्दी से नोट कर लेंगे।
चलिए अब मैं आपको एक प्रोस्पेक्टिव और बता दूं उस क्वेश्चन का। <coughs> देखिए ये वाला क्वेश्चन था हमारे पास, नहीं ये क्वेश्चन नहीं था मेरे पास, मेरे पास था ये वाला भी नहीं था, पहले वाला। देखो ये क्वेश्चन हमने किया था, इस क्वेश्चन में मैंने एंड में क्या किया था, मैंने thirty seven plus thirty seven plus thirty seven plus thirty seven plus x, ठीक है, plus x is equal to कितना किया था, thirty two five one fifty. जब मेरे पास एक्स की वैल्यू दो आई थी। आप एक काम और भी कर सकते हो, अगर मिनिमम उसने नहीं यूज किया ना, क्या बोला था, स्मॉलेस्ट पॉसिबल वैल्यू, अगर वो ये स्मॉलेस्ट ना यूज करे ना, अगर वो स्मॉलेस्ट ना यूज करो तो आप क्या कर सकते हो, इसको सैंतीस ले लो, इसको छत्तीस ले लो, इसको पैंतीस ले लो, इसको चौंतीस ले लो। जब आप ये कर सकते हो फिर आपका आंसर चेंज होगा, तीन छः नौ दस ग्यारह बारह एक सौ बीस प्लस सात छः तेरह पाँच अठारह चार बाईस, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी आएगी आपकी आठ। तो ध्यान रखिए क्वेश्चन में पूछा क्या जा रहा है वो आपने ध्यान रखना बस, क्लियर। क्योंकि ये क्वेश्चन दो तरीके से हो सकता है, अगर स्मॉलेस्ट पॉसिबल वैल्यू की बात नहीं कही तब आप इस तरीके से इस क्वेश्चन को फॉर्मुलेट कर सकते हो, जब आपके इस ऑप्शन में आठ भी दिया होगा। बट अगर डेफिनेटली वो स्मॉलेस्ट की बात कर रहा है तो सैंतीस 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 सैंतीस, बिकॉज जितनी ज़्यादा बाकी चार वैल्यूज बड़ी होंगी लास्ट वाली वैल्यू उतनी ही छोटी देखने को मुझे मिलेगी, बात ध्यान रखना। और प्लीज़ पॉइंट में मत लेना कि thirty seven point five, thirty seven point five, thirty seven point five, thirty seven point five ले लो, समझ रहे हो। फिर आंसर आपका क्या आएगा आपको ही पता है, बताइएगा कमेंट सेक्शन में क्या आएगा, क्लियर। तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी अच्छा था जो हमने किया था, एक ये वाला क्वेश्चन मुझे बड़ा पसंद आया, क्लियर। तो इसकी बेसिक बेसिक सी इक्वेशंस थी जो हमने फॉर्मुलेट करनी थी, जो मोहन के निकालने थे, राहुल का हमने देख लिया था, क्लियर। तो that's all for today's lecture. चलिए चलिए बच्चों, thank you, please like share and subscribe the channel और अभ्यास करते रहिए abhimanu IAS के साथ। Thank you.